This video is sponsored by Galaxy Construction and Infra Projects. We help you to make your dream home.
नमस्कार, आप देख रहे हैं Shabd Sanchi और मैं हूं आपके साथ नियाजिया। दर्शकों, पिछले वर्ष भी चाइना मांझे पर प्रतिबंध लगाया गया था, वहीं इसे बेचने वालों के खिलाफ सख्त कार्यवाही भी की गई थी। पुलिस और प्रशासन समय-समय पर इसके खिलाफ एक्शन लेता रहा है। पिछले वर्ष भी चाइना मांझे को बेचने वाले एक व्यापारी के खिलाफ सख्त कार्यवाही करते हुए उसके मकान को तोड़ा गया था। नए साल के जनवरी महीने में मकर संक्रांति का त्यौहार आने वाला है। इस पर्व पर आसमान में रंगीन पतंगों की बहार आएगी। अगर इस दिन किसी ने भी पतंग उड़ाने के लिए चाइना मांझे का इस्तेमाल किया तो उसकी खैर नहीं होगी। उज्जैन प्रशासन ने इसके लिए सख्त कार्यवाही की तैयारी कर ली है। जिले में चाइना मांझे पर पूरी तरह बैन लगा दिया गया है। चाइना मांझे को बेचने और इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्यवाही के निर्देश भी जारी कर दिए गए हैं। उज्जैन के जिलाधिकारी कुमार पुरुषोत्तम ने बीती 1 दिसंबर को चाइना मांझे पर प्रतिबंध के आदेश जारी किए थे। patangbazi के लिए वर्षों से जानलेवा चाइना मांझे पर पुलिस और प्रशासन ने कड़ा रुख अपनाया है। उज्जैन में मकर संक्रांति पर्व पर लोग खूब पतंग उड़ाते हैं। आसमान में रंग बिरंगी उड़ती पतंगें अलग ही नज़ारा बना देती हैं। इस दौरान लोग एक दूसरे की पतंग काटने की होड़ में लगे रहते हैं। पतंग काटने के लिए वो चाइना मांझे का उपयोग करते हैं, लेकिन ये चाइना मांझा बहुत खतरनाक होता है। कई बार इससे बड़े हादसे भी हुए हैं। इस मांझे की चपेट में आकर बड़ी संख्या में पक्षियों की जान जा चुकी है। कई आम लोग भी इस मांझे से अपनी जान गंवा चुके हैं। उज्जैन में चाइना मांझे पर प्रतिबंध लगाए जाने के बाद पुलिस द्वारा उसकी खरीद फरोख्त करने वालों पर छापामार कार्यवाही की जा रही है। पुलिस की ओर से लोगों को चेतावनी भी दी जा रही है कि जिला प्रशासन के निर्देश पर चाइना मांझे को बेचने वालों के खिलाफ धारा 188 में मामला दर्ज किया जाएगा। वहीं इस मांझे से पतंग उड़ाने वालों पर जानलेवा हमले की धारा 307 में कड़ी कार्यवाही की जाएगी। 15 जनवरी 2022 को चाइना डोर के कारण जगोटी गांव की रहने वाली नेहा की जान चली गई थी। वो अपने मामा के लड़के के साथ स्कूटी में डेंटल क्लिनिक जा रही थी। इस बीच जीरो पॉइंट ब्रिज के पास कुछ लोग पतंग उड़ा रहे थे। ब्रिज से गुजरते समय वो चाइना डोर की चपेट में आ गई और उसका गला कट गया था। आनन फानन में नेहा को उज्जैन के अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन इलाज के दौरान दूसरे दिन नेहा ने दम तोड़ दिया था। ऐसी ही खबरों से बाखबर रहने के लिए जुड़े रहिए Shabd Sanchi से। अब दीजिए इजाजत नियाजिया को। नमस्कार।